Everybody, welcome back to my YouTube channel. ये वीडियो हमारे पेड कोर्स का एक डेमो लेक्चर होने वाला है। पेड कोर्स के बारे में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करो, नहीं तो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछो, मैं वहाँ पे तुम्हें रिप्लाई ज़रूर करूँगी। लेकिन हम लोगों ने शुरुआत इसी चैप्टर से क्यों किया? क्योंकि जितने भी मेरे प्रीवियस बैचेस थे उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया लगातार कि दीदी आप इस चैप्टर पे वीडियो बनाइए, ये चैप्टर बहुत टफ है। पहली बात तो ये one of the easiest chapter है हिस्ट्री का, लेकिन हाँ ये बात मैं भी कहती हूँ कि इसमें बहुत ज़्यादा कुछ है जो याद रखना पड़ता है, यानी इसमें समझने जैसा बहुत कुछ बहुत कम है, लेकिन याद रखने वाला ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत कुछ ज़्यादा है। लेकिन बिना समझे आपकी दीदी आपसे कुछ भी याद करने नहीं बोल सकती। इसलिए हमारे वीडियोस का मकसद ही यही होता है, मैं जो वीडियो बनाती हूँ मेरा मकसद ही यही होता है कि पहले उसको समझो, मैं जो बोल रही हूँ उसके बाद बुक से रीड करो, उसके बाद संग के संग उसे याद करो। ठीक है, शुरुआत करते हैं इस IDEAS OF HISTORY चैप्टर से। ये सारे टॉपिक्स आज हम कवर करेंगे वन बाय वन। सारे टॉपिक्स में देख लो मैंने किस किस में स्टार मार्क मारा है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये चैप्टर ही ओवरऑल बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग डेरिवेशन की बात करेंगे। अब ये तो कोई मैथ्स नहीं है ना, तो मैथ्स में हम लोग कुछ डेरिवेशन की बातचीत करते हैं, तो यहाँ कहाँ से डेरिवेशन आ गया? तो समझो हम लोग फोकस कर रहे हैं ये जो शब्द है हिस्ट्री, इस पर। ये जो शब्द हिस्ट्री है बेटा, ये इंग्लिश वर्ड का है ना, एक इंग्लिश वर्ड है, तो डेफिनेटली ये वर्ड किसी और दूसरे लैंग्वेज से डिराइव किया गया है और वो दूसरा लैंग्वेज है ग्रीक। हिस्ट्री वर्ड जो कि इंग्लिश वर्ड है, ये हिस्टोरिया वर्ड से डिराइव किया गया है जो कि एक ग्रीक वर्ड है। ये बात समझ में आता है? ठीक है दीदी। इस ग्रीक वर्ड का मतलब होता है इंक्वायरी। इंक्वायरी, कुछ जांचना, कुछ जांच पड़ताल करना। और हिस्ट्री में हम पास्ट की जांच पड़ताल करते हैं, हम अपने बीते हुए समय की जांच पड़ताल करते हैं। तो हिस्टोरिया वर्ड का ही मतलब होता है इंक्वायरी या जांच पड़ताल करना। इस वर्ड को पहली बार किसने यूज़ किया? तो इस वर्ड को पहली बार यूज़ किया था ग्रीक फिलोसोफर हेरोडोटस ने। और चूंकि इन्होंने पहली बार इतना इंपॉर्टेंट शब्द जो कि बाद में इतना महत्वपूर्ण, बहुत इंपॉर्टेंट पॉपुलर सब्जेक्ट बन जाएगा, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट भी बन जाएगा, इसीलिए चूंकि हेरोडोटस ने पहली बार हिस्टोरिया वर्ड को यूज़ किया, इसलिए इनको फादर ऑफ हिस्ट्री भी कहा जाता है। किसी भी फील्ड में हम किसी को फादर का दर्जा तभी दे सकते हैं जब उनका कंट्रीब्यूशन बहुत महत्वपूर्ण हो। हेरोडोटस का भी कंट्रीब्यूशन बहुत महत्व, महत्वपूर्ण रहा है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है, इसलिए इनको फादर ऑफ हिस्ट्री भी बोला गया है। तो कुछ बातों को अभी के अभी याद कर लें। हिस्ट्री एक इंग्लिश वर्ड है जो कि ग्रीक वर्ड हिस्टोरिया से डिराइव्ड है, जिसका कि मतलब होता है इंक्वायरी। इस शब्द को पहली बार यूज़ किया था हेरोडोटस ने और इसलिए इन्हें फादर ऑफ हिस्ट्री भी बोला जाता है। याद हो गया? देखो इतना इजी था। आगे बढ़। इसके बाद थोड़ा सा और भी बात बता दूं, तुम लोग एक शब्द हिंदी में भी पढ़ते हो, हिस्ट्री के लिए ही यूज़ किया जाता है, जैसे साइंस के लिए विज्ञान यूज़ किया जाता है, ज्योग्राफी के लिए भूगोल शब्द यूज़ होता है, वैसे हिस्ट्री के लिए हम यूज़ करते हैं इतिहास।
इतिहास जो होता है ना, ये एक संस्कृत वर्ड है बेटा, और संस्कृत में इसका मीनिंग होता है कि अथवा ऐसा हुआ था, यानी कि एंड दिस हैपेंड, और ऐसा हुआ था, क्योंकि इतिहास या history is all about past. तो इस सब्जेक्ट, इस शब्द का ही मतलब ये हो गया कि और ऐसा हुआ था। बात समझ पा रहे हो? तो इतिहास इज ऑल्सो जस्ट लाइक, मतलब हिस्ट्री और इतिहास तो सेम ही चीज़ हुआ। We talk about past in here and that's why the word इतिहास ऑलवेज मीन्स और ऐसा हुआ था, and so this happened. Understood? आगे बढ़ते हैं तो हम समझना चाहते हैं कि हिस्ट्री आखिर है क्या। क्या है भाई हिस्ट्री? इतना इंपॉर्टेंट क्यों हमारे लिए पास्ट के बारे में बातचीत करना? पास्ट तो भाई बीत चुका है, जो बीत गई सो बात गई। ये तो हरिवंश राय बच्चन जी भी बोलते हैं, अमिताभ बच्चन के पापा, वो तो एक बहुत मशहूर राइटर थे, तुम लोगों का तो हिंदी में उनके कई सारे पोएम्स हैं। तो उन्होंने तो कहा है कि जो बीत गई सो बात गई, और ऐसा हम सुनते आए हैं। तो आखिर बीता हुआ बात अगर इम्पोर्टेंट नहीं है तो क्यों एक सब्जेक्ट तैयार कर दिया, इतना माथा का बोझ बना दिया हमारे लिए कि ये सब्जेक्ट हमें पढ़ना पड़ रहा है जहाँ पे सिर्फ पास्ट की बातचीत होती है। तो मैं एक सिंपल क्वेश्चन करना चाहूँगी, अगर हिस्ट्री जैसा सब्जेक्ट नहीं होता तो तुम क्या भगत सिंह के कंट्रीब्यूशन को जान सकते थे? तुम क्या स्वामी विवेकानंद जी के कंट्रीब्यूशन को जान सकते थे? क्या तुम महाभारत और रामायण जैसी इंपॉर्टेंट घटनाओं के बारे में जान सकते थे? नहीं। ये बहुत, मैं तो बस कुछ नाम ले रही हूँ, ये जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं इनके बारे में हम जान पाते हैं क्योंकि ये एक हिस्ट्री है, पास्ट में हुए घटनाएं हैं जिनको कि रिकॉर्ड किया गया। हिस्ट्री का मकसद ही यही होता है, पास्ट में मौजूद सोसाइटी में जो हो रहा था हलचल, उसके बारे में पढ़ना। और हमें क्यों पढ़ना है उसके बारे में? क्योंकि इससे हम फ्यूचर के डिसीजंस बेटर बना सकते हैं। महाभारत से हम बहुत कुछ सीखते हैं। महाभारत की घटना को रिकॉर्ड करना ज़रूरी यूँ था क्योंकि हम बहुत कुछ सीखते हैं, रामायण से हम बहुत कुछ सीखते हैं। भगत सिंह के कंट्रीब्यूशन आज भी हमारे रोंगटे खड़े कर देती हैं। स्वामी विवेकानंद जी के जितने भी लाइफ लेसन्स हैं उनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। तो हिस्ट्री अपने आप में जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वही हमें फ्यूचर में बहुत कुछ सिखाते हैं। तो हिस्ट्री काफ़ी लोग, यानी कि काफ़ी लोग में से एक नाम आता है A L Rousey, A L Rousey sorry A L Rousey महान हिस्टोरियन, वो हिस्ट्री को कुछ ऐसे डिफाइन करते हैं कि हिस्ट्री एक सोशल साइंस है। सोशल साइंस क्यों? पहली बात तो सोशल मतलब सोसाइटी से जुड़ा हुआ, और साइंस इसलिए क्योंकि जैसे कि हम साइंस में एक्सपेरिमेंट करते हैं, इंक्वायरी करते हैं, एनालाइज करते हैं, हाँ लैबोरेटरी में बैठ के करते हैं, घर में बैठ के एक्सपेरिमेंट करते हैं, हिस्ट्री में भी हम इंक्वायरी करते हैं, एनालाइज करते हैं, लेकिन लैबोरेटरी से बाहर सोसाइटी में जाकर करते हैं, सोसाइटी से छानबीन करते हैं। आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट हिस्ट्री में मौजूद जो जो इन्फॉर्मेशन है कि कुरुक्षेत्र में ये वॉर हुआ था महाभारत का, वहाँ जा कर के आज प्रूफ हमें मिलते हैं। तो हमारे पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार साल पुराने जो इन्फॉर्मेशंस हमें मिलते हैं हिस्ट्री के किताबों से, रिटर्न रिकॉर्ड्स जो हमें मिलते हैं पास्ट लाइफ से, कहीं ना कहीं वो हमें मदद करते हैं उन पुराने ज़माने में बसे लोगों के बारे में और भी हम जान पाते हैं। तुम लोग बचपन में पिरामिड्स के बारे में पढ़े हो, जानते भी हो कि पिरामिड्स कैसे बना, ये आज भी एक मिस्ट्री है। हम आज के भी करंट टेक्नोलॉजी से पिरामिड जैसा स्ट्रक्चर नहीं बना सकते। रिसर्च करना इसके बारे में ज़रा जाके चौंक जाओगे कैसे आज से हज़ारों साल पहले वो पिरामिड्स तैयार हुए। अगर रिकॉर्डेड डेटा नहीं होता तो फिर क्या हम उसके बारे में वन परसेंट इन्फॉर्मेशन भी जान पाते? खैर हम अभी भी कुछ नहीं जानते, लेकिन जो भी वन परसेंट टू परसेंट जानते हैं वो हम हिस्ट्री में रिकॉर्डेड डेटा के कारण जानते हैं। तो हिस्ट्री ए एल राउजी के हिसाब से एक सोशल साइंस है, जिस सोशल साइंस में हम ऑर्डिनरी लोगों के बारे में जानते हैं, उनके रहन सहन के बारे में जानते हैं, राइट। और एक फेमस हिस्टोरियन और है जिनका नाम है बरी, और बरी तो एक फेमस लाइन बोलते हैं कि history is science no less no more. History एक विज्ञान है, एक साइंस है, न ज़्यादा न कम। बोलने का ये मतलब है कि हिस्ट्री बिल्कुल एक साइंस की तरह ही इंक्वायरी करता है, लेकिन साइंस चूंकि लैबोरेटरी में इंक्वायरी करके एक यूनिवर्सल लॉ लेकर आता है कि एच, एच टू और ऑक्सीजन को मिला करके एच टू वो पानी मिलता है। ये एक लॉ है, एक, एक जो एक प्रूवन चीज़ है जो हम देख पाते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। हिस्ट्री ऐसा कुछ प्रूफ तो नहीं देता, लेकिन कहीं ना कहीं इंक्वायरी और एनालिसिस के बेसिस में कुछ इम्पोर्ट, इंपॉर्टेंट डेटा हमारे सामने प्रस्तुत ज़रूर करता है। बात समझ में आ रहा है? तो I hope तुमको फील हो रहा है कि ये सब्जेक्ट हमें क्यों पढ़ना है भाई। हमें पढ़ना है क्योंकि हमें अपने इंडिया के हिस्ट्री के बारे में जानना है, वर्ल्ड हिस्ट्री के बारे में जानना है, इंपॉर्टेंट लोगों का कंट्रीब्यूशन जानना है और जो हमारे इतिहास में हुआ उससे कुछ सीखना है। बात समझ में आ रहा है? मोटिवेशनल बातें हो गई आज की तो, लेकिन प्लीज़ इनका इन दो नाम को याद रखना और इन्होंने क्या बोला था ये भी याद रखना। ए एल राउजी ने कहा था कि हिस्ट्री एक सोशल साइंस है क्योंकि यहाँ पे हम लोग सोसाइटी में मौजूद ऑर्डिनरी लोगों के बारे में जान रहे होते हैं। और बरी ने कहा था कि हिस्ट्री एक साइंस है, न ज़्यादा न कम, क्योंकि जैसे कि साइंस में हम एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, हम इंक्वायरी करते हैं, एनालिसिस करते हैं लैबोरेटरी के अंदर, हिस्ट्री में भी हम ऐसा ही कुछ करते हैं लैबोरेटरी से बाहर आम दुनिया में। I hope ये समझ में आया। अब हम लोग बात करेंगे सब ऑल्टर्न हिस्ट्री के बारे में। मैं पहले ही बता दूं कि सब ऑल्टर्न हिस्ट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है madhyamik में। ऑब्जेक्टिव पूछ लो, दो मार्क्स के लिए शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लो, जो भी हो, ये ध्यान से सुनो, बिना समझे लिखना मत। मैं चाहती हूँ कि ये पर्टिकुलर चीज़ को तुम समझो। देखो, आज से कुछ साल पहले या कुछ you know पचास साठ नब्बे साल पहले जितनी भी हिस्ट्री लिखी गई वो हमेशा से ही बड़े-बड़े लोगों की बातचीत की गई है। यानी फॉर एग्जाम्पल हम लोग जानते हैं कि इंडिया को फ्रीडम दिलाने में सिर्फ बड़े-बड़े फ्रीडम फाइटर्स का ही रोल प्ले नहीं था, जो इतना मास लेवल पे पीजेंट्स, वर्किंग क्लास, नीचे तबके के लोग जिनके पास खाने का भी ठीक नहीं है, उन लोगों का जो पार्टिसिपेशन था उसका हम भले ही जिक्र ना उठाए, लेकिन हम सब जानते हैं कि उनका कितना बड़ा रोल प्ले रहा है। छोटे-छोटे लेवल पे ये फार्मर्स, किसान कैसे अपना जुट और टोली बना करके आंदोलन में पार्टिसिपेट किए हैं, इनका जिक्र आज भले ही हम पढ़ रहे हों, लेकिन आज से कुछ साल पहले, यानी कुछ 50 60 90 साल पहले इनका जिक्र नहीं होता था। हम जब भी भी मूवमेंट्स की बात करते थे, इंडिया के ही कंटेक्स्ट में जब हम फ्रीडम मूवमेंट्स की बात करते थे, तो हम केवल बड़े-बड़े लोगों के कॉन्ट्रीब्यूशंस को देखते थे, छोटे-छोटे तबके के लोगों का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा मूवमेंट में, उसको हमेशा से ही नेग्लेक्ट किया गया। लेकिन राणाजीत गुहा जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन है, उन्होंने इन, इस दबे हुए लोगों का क्या महान कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में, उसको हमारे सामने पेश कर दिया, मैनिफेस्ट किया कि जिन सोसाइटी को, जिन कॉमनर्स को आप इग्नोर कर रहे हो, उनका कितना बड़ा योगदान रहा है हमारे देश के आज़ादी में, हमारे देश में ये सारे जो भी इवेंट्स बड़े-बड़े हुए हैं इनमें क्या उनका रोल प्ले रहा है, आप कैसे निग्लेक्ट कर सकते हो। और इसीलिए सब ऑल्टर्न हिस्ट्री, सब ऑल्टर्न का मतलब होता है नीचे दबे हुए ऑर्डिनरी लोगों का हिस्ट्री को हमारे सामने पेश किए राणाजीत गुहा, इसलिए इनको सब ऑल्टर्न हिस्ट्री का पिता, पायनीर यानी शुरुआती कर्ता भी बोला जाता है। इंडिया में सब ऑल्टर्न हिस्ट्री का शुरुआती कर्ता, पायनीर राणाजीत गुहा हैं। इनके अलावा भी कई लोग थे जिसके, जिन्होंने लिखना के शुरू कर दिया वर्किंग क्लास का, पीजेंट क्लास का क्या रोल पे रहा मूवमेंट्स में, लेकिन वो बाद के बाद लोग हैं, शुरुआत तो राणाजीत गुहा ने किया, इसलिए ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ दीदी, ये वो महान हिस्टोरियन है जो हम लोगों के, हमारे देश के गरीब तबके जिनका कोई जिक्र नहीं था कि उनका कितना बड़ा रोल प्ले रहा है हमारे मूवमेंट में, उसे हमारे सामने लाकर पेश कर दिया। तो ये प्लीज़ हमें याद रखना है, राणाजीत गुहा। ज्ञानेंद्र पांडे, ये भी एक नाम है, तुम चाहो तो याद रख सकते हो क्योंकि अलग से पूछ सकता है कि नेम टू और थ्री हिस्ट्री, टू और three historians who wrote about subaltern history. तो फिर राणाजीत गुहा तो है ही है, ज्ञानेंद्र पांडे, ठीक है, एक और है गौतम भद्र, ये भी एक इंपॉर्टेंट हिस्ट्री हिस्टोरियन निकल के आते हैं। तो ये बात समझ में आया, सब ऑल्टर्न यानी नीचे तबके के दबे हुए लोगों का हिस्ट्री जो हमारे देश में किसने पेश किया, राणाजीत गुहा ने। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। न्यू सोशल हिस्ट्री, ये भी इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा रखा है, इसको सिर्फ सोशल हिस्ट्री भी बोलते हैं। सिंपल बात यह है कि पहले जो हिस्ट्री लिखा जाता था, अगर तुम लोग जानते हो तो हम लोग जानते हैं कि पहले का हिस्ट्री और आज के लिखने के तरीके में बहुत सारे चेंजेस आए। पहले हम लोग सिर्फ मेन मेन बात कहते थे कि हिस्ट्री में ये जो मेन मेन इवेंट्स हुए हैं इसमें ये सारे हरकतें हैं, वो सारी लिख दिया। लेकिन पहले के लोग कैसे गाना गाते थे, कैसा एजुकेशन you know उन्होंने कैसे लोकलाइज लेवल पे एजुकेशन सीखने के लिए अपने इंस्टीट्यूशंस खोले थे, या उनके स्पोर्ट्स क्या-क्या फेवरेट रहे, कैसे स्पोर्ट्स का जन्म हुआ। आज हम क्रिकेट खेलते हैं लेकिन क्रिकेट का जन्म कैसे हुआ, गोल्फ का जन्म कैसे हुआ, जब आप इन सब के बारे में भी लिखना शुरू करते हो, यानी कि आम जनता से जुड़े हुए सभी बातों को इनकॉर्पोरेट करते हो, सिर्फ उनके कुछ मूवमेंट्स में उन्होंने क्या पार्टिसिपेट किया वही सब नहीं, उनके डेली लाइफ से जुड़े हुए बातचीत भी करना शुरू कर देते हो कि ठीक है मूवमेंट्स में जो पार्टिसिपेशन उन्होंने दिखाया, जो जो मूवमेंट पास्ट में हुआ वो तो बातचीत है ही हिस्ट्री का, लेकिन इसके अलावा सोसाइटी से जुड़े हुए और भी कई हिस्टोरिकल नॉलेज, जैसे कि उनका क्या कल्चर था, रहन सहन क्या था, क्या गाते थे, क्या खाते थे, क्या पीते थे, क्या उनका जो उनके कल्चर में जो फूड खाया जाता है वो कैसे इवॉल्व होकर आया, यानी कि दीदी आम जनता से जुड़ा हुआ सारा का सारा बातचीत, सिर्फ लड़ाई झगड़ा नहीं, उनके आम जीवन जो सुखी जीवन वो लोग जीते थे उससे भी रिलेटेड बातचीत जब आप शामिल कर दो हिस्ट्री में, तो ऐसे हिस्ट्री को हम लोग न्यू सोशल हिस्ट्री या सोशल हिस्ट्री कहते हैं। यानी कि दीदी सिंपल भाषा में ऑर्डिनरी लोगों से जुड़ा हुआ हर वो इन्फॉर्मेशन, चाहे वो कल्चर से लेकर हो, चाहे वो म्यूज़िक से लेकर हो, चाहे वो हिस्ट्री सॉरी स्पोर्ट्स को लेकर हो, एजुकेशन को लेकर हो, जब आप सब कुछ शामिल कर देती हैं, सिर्फ लड़ाई झगड़े की बातचीत नहीं करती हैं, सभी तरीके की बातचीत को शामिल कर देती हैं, उसी को बोलते हैं हम लोग न्यू सोशल हिस्ट्री। कितना ईजी था। अब लास्टली हम लोग बात करते हैं अन्नाल्स स्कूल के बारे में। ये कोई स्कूल नहीं है पहले तो, ये एक स्कूल ऑफ थॉट है, ये थिंकिंग का एक तरीका है। स्कूल ऑफ थॉट मतलब होता है कि थिंकिंग का, सोचने का एक नया तरीका, एक डिफरेंट तरीका, पहले जो लोग सोचते थे उससे थोड़ा अलग, उससे थोड़ा हटके। तो हुआ क्या, एक्चुअली फ्रांस की बात है, एनल्स स्कूल जो है या अन्नाल स्कूल, ये फ्रांस से जुड़ा हुआ है। तो फ्रांस में 1929 से पहले जो भी हिस्ट्री लिखा गया वो बहुत ही ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड था, बहुत ही कम टॉपिक्स हिस्ट्री में कवर किए जाते थे। हम लोग बेसिकली बात करते थे पॉलिटिकल हिस्ट्री की, दूसरे देशों के बीच में क्या लड़ाई झगड़े मारपीट चल रहे हैं, या फिर हम लोग बात कर रहे होते थे कि दूसरे देशों में गरीबी की हालत क्या है, कैसे लोग कमा रहे हैं, क्या ट्रेडिंग चल रहा है लोगों देशों के बीच में, वो सारी बातें होती थी। हिस्ट्री इतना कुछ ज़्यादा ब्रॉड you know subject नहीं था उस दौरान। लेकिन दो लोग आते हैं, दो फ्रेंच, ये तो आर्मी ऑफिशियल्स थे जो कि बाद में हिस्ट्री लिखते हैं। अ, तो इसमें एक है जिनका नाम है लुसियन, लुसियन फेबर, और एक हैं जिनका नाम है मार्क ब्लॉक। तो नाम याद कर लो, लुसियन फेबर और मार्क ब्लॉक। ये दोनों आर्मी पर्सनल्स थे जो कि बाद में हिस्ट्री लिखते हैं। इन्होंने कहा कि हम हिस्ट्री को इतने छोटे दायरे तक सीमित क्यों करें। इन्होंने हिस्ट्री के एक नए सोच को जन्म दिया कि हिस्ट्री तो भैया हर सब्जेक्ट में घुसा पड़ा है, हर ज्योग्राफी में भी आप हिस्ट्री की बात करते हो, है ना। ज्योग्राफी में भी अर्थ पहले कैसा था, कैसे प्लेट्स जो है वो मूव होते हैं, कैसे माउंटेन्स का जन्म होता है। You are talking about history only ना, ओवर देयर। पास्ट की तो बातचीत कर रहे हो। तुम लोग इकोनॉमिक्स नहीं पढ़े हो, लेकिन जब हम लोग इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो इकोनॉमिक्स में भी हम हिस्ट्री में कैसे इकोनॉमिक्स इवॉल्व होता है। मैथ्स की बात करें तो मैथ्स भी पहले हम लोग जानते हैं कि शुरुआती में हम लोग ज्योमेट्री के बारे में पढ़ते थे, वो एल्जेब्रा पे शिफ्ट हुआ, वो ट्रिग्नोमेट्री पे शिफ्ट हुआ और आगे तो एडवांस मैथ्स है ही। तो हम जानते हैं कि कोई भी सब्जेक्ट धीरे-धीरे इवॉल्व होता है। वैसे हिस्ट्री भी सिर्फ उतने छोटे दायरे तक सोचना कि बस लोगों के कंट्रीज़ के बीच में क्या झगड़ा हो रहा है, क्या ट्रेड हो रहा है, इसके बारे में हम बातचीत सिर्फ क्यों करें, जबकि रियलिटी तो ये है कि हिस्ट्री एक इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है। हर कहीं ना कहीं हर सब्जेक्ट में हिस्ट्री घुसा पड़ा है, इजंट it. तो इन्होंने हिस्ट्री के पूरे सोचने को एक नया नज़रिया दिया कि हम लोग अपने स्कूल ऑफ थॉट को थोड़ा बड़ा करते हैं। हिस्ट्री को हम लोग सिर्फ एक उस छोटे लेवल पे नहीं देखते, हम बड़े लेवल पे लेकर जाएंगे हिस्ट्री को, जहाँ पे हम ज्योग्राफी के भी कंसेप्ट्स, है ना, ज्योग्राफी के भी कुछ टॉपिक्स को हिस्ट्री में शामिल करेंगे, जहाँ पे हम मतलब हिस्ट्री के भी बहुत सारे ब्रांचेस बनाएंगे, जैसे कि हो गया पॉलिटिकल हिस्ट्री एक अलग हो गया, फिर इकोनॉमिकल हिस्ट्री अलग हो गया। तो बेसिकली हम हिस्ट्री को ही बहुत सारे सब ब्रांचेस में तोड़ देंगे, क्योंकि असलियत तो ये है कि हिस्ट्री हर ब्रांच में घुसा पड़ा है। बात समझ में आ रहा है? तो छोटे दायरे पे अपने आप को लिमिट करने से बेहतर था कि हर सब्जेक्ट में, चूँकि रियलिटी तो यही है कि हर सब्जेक्ट में हम पास्ट की बातचीत करते हैं, और चूँकि past is all about history, तो इसीलिए हिस्ट्री को बहुत बड़े दायरे तक फैलाने का काम करते हैं। ये स्कूल ऑफ थॉट का जन्म हुआ 1929 में। तो प्लीज़ अंडरस्टैंड, अन्नाल स्कूल ये एक स्कूल ऑफ थॉट था, एक हिस्ट्री को नए तरीके से सोचने का एक नज़रिया था, जो कि लुसियन फेबर और मार्क ब्लॉक ने शुरू किया था 1929 में, जहाँ पे वो हिस्ट्री के सोचने के नज़रिए को बड़ा करना चाहते थे। वो सिर्फ लड़ाई झगड़े मारपीट तक सीमित नहीं करना चाहते थे, वो ज्योग्राफी, सोशियोलॉजी, इकोनॉमिक्स, हर फील्ड में हिस्ट्री का इंपॉर्टेंस को लोगों के सामने पेश करना चाहते थे, और इसी को अन्नाल्स स्कूल ऑफ थॉट बोला गया। I hope you understood. I hope कि इस लेक्चर में मज़ा आया। अगर मज़ा आया और तुमको लगता है कि दीदी मैं कोर्स ज्वाइन करना चाहूँगा, you could message me, WhatsApp me at this number. आगे बातचीत वहाँ से शुरू होगा। And all the best.